रूस यूक्रेण युद्ध पर पूरी दुनिया की नजरे टिकी हुई है रूस लगातार यूक्रेण के नए इलाफों पर कब्ज़ जमाना चाहता है सवाल अभी है कि आखिर कब तक यूक्रेण रूस के सामने टिकेगा तो यूक्रेन संकट पर सबकी नजरे बनी हुई है और आपको ये भी बता दे कि आज निंदा प्रस्ताफ पर वोटिंग भी होनी है यूक्रेन संकट पर नैटो की तरफ से बयान दिया गया है जिसमें रूस के ने नियमों का उलंगन किया है ये कहा है नैटो ने हालांके आपको ये भी बता दे कि रूस की तरफ से पहले ही साफ कर दिया गया है कि जिस तरीके से रेड लाइन को क्रॉस किया गया उसके बाद हमला किया है तो एक बार फिर से नेटो की तरफ से बयाना है जिसमें नैटोक शेत्रों में सेना को तैनात करने की बात नैटोक की तरफ से कही गई है तो रूस पर बेहदी कड़े प्रतिबंध लगाए जाएंगे ये नैटोक की तरफ से कहा गया है हालांके अमेरिका की तरफ से भी साफ कर दिया गया था, तमाम सेंक्शन्स की बात कही गई थी, लेकिन यूक्रेइन संकट पर नैटो की तरफ से जो ताजा बयान आया वो हम आपको दिखा रहे हैं, रूस ने नियम का उलंगन किया है, आज निंदा प्रस्ताप पर वोटिंग भी होनी है, रात को भारतिय समय के साफ से डेड़ वजे, तो कुल मिलाकर चौतरफा निंदा जरूर की जा रही है, उसी में नैटो की तरफ से कहा है, ये गया है, कि रूस ने नियमों का उलंगन किया है, किसी भी कारवाई का जवाब देने के लिए तैयार हैं नैटो देश तो इस वक्त की बड़ी और एहम खबर हम आपको बता रहे हैं, हलांके युकरेन के राश्चोपती जलन्सकी की तरफ से बातचीत की बात कही गई है, लेकिन रूस की तरफ से भी साफ कर दिया गया है, कि जब तक सेनाय सरेंडर नहीं करेंगी युकरेन की, तब तक बातची संभव नहीं है,